ग्राम गनियारी में हुए दोहरे हत्याकांड में durg पुलिस संदेहियों से पूछताछ में जुटी हुई है। वहीं अब एक्सपर्ट की टीम घटनास्थल पर पहुंचकर मुआयना कर घर को सीलबंद किया।
durg के ग्राम गनियारी में 6 मार्च की देर रात हुई राजवती साहू एवं उसकी पोती सविता साहू की निर्मम हत्या के मामले में durg पुलिस जांच कर रही है। बता दें, पुलिस संदेहियों से पूछताछ में लगी हुई है। कुछ संदेहियों के मोबाइल भी ट्रेस किए जा रहे हैं, परंतु पुलिस को अब तक कोई सफलता मिलती नजर नहीं आ रही है। इस मामले में पुलगांव थाना के प्रभारी विजय यादव के नेतृत्व में पुलिस की टीम अलग-अलग एंगल से जांच में लगी हुई है। कई तथ्यों को यहां पर खंगाला जा रहा है। जानकारी के मुताबिक संदेह के आधार पर पुलिस ने मृतका के परिवार वालों को तीज नहावन कार्यक्रम के बाद ही नगपुरा चौकी में लाकर पूछताछ किया। साथ ही गांव के एक व्यक्ति को भी पूछताछ के लिए लाया गया था, परंतु पूछताछ के बाद पुलिस को कोई सुराग हाथ नहीं लगा। उस युवक के मोबाइल के टावर लोकेशन को भी पुलिस ने ट्रेस किया, परंतु उस युवक का घटना के समय किसी दूसरे गांव में चौथिया कार्यक्रम में शामिल होना मोबाइल लोकेशन बताया गया। इस बात की पुष्टि हुई कि वह युवक कुछ दिन से गांव में नहीं था और चौथिया बारात कार्यक्रम में शामिल होने दूसरे गांव चला गया था। और साथ ही यही बताया जा रहा है कि जिस घर में घटना घटी है उनके ही पड़ोस में एक सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है, लेकिन जब पुलिस ने उसे जांच में लिया तो सीसीटीवी ही खराब निकला। शनिवार को तीन लोगों की एक्सपर्ट टीम घटना स्थल पर पहुंची और मुआयना किया। जिस घर में हत्या हुई है उस घर को सील कर दिया गया है। पड़ोसी के घर में लगे सीसीटीवी कैमरे को भी सुधारा जा रहा है। पुलिस के मुताबिक घटना के दो दिन पहले राजवती साहू का उसके पड़ोस वालों से किसी बात को लेकर विवाद भी हुआ था। पुलिस इस एंगल को भी ध्यान में रखकर जांच कर रही है। फिलहाल पुलिस के हाथ खाली हैं, परंतु पुलिस अधिकारियों का कहना है कि जल्द ही इस मामले को सुलझा लिया जाएगा। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.